अगर आप इस तरीके से बनाएँगे बिना लहसुन प्याज के नए आलू के दम आलू तो इतना टेस्टी और मज़ेदार लगेगा कि मन करेगा अभी बनाकर खा लूँ। इसे आप घर पर झटपट और आसान विधि से बना सकते हैं बहुत ही कम समय में। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले नए आलू लिए गए हैं और इसे जो है छीला जा रहा है। ये देखिए, इसी तरीके से आप कोई भी दरदरी चीज़ पे इसे आप रगड़ेंगे तो इसके जो छिलके हैं बहुत ही आसानी से निकल जाएँगे। इसे धुलते वक्त अगर आप रगड़ देंगे तो इसके छिलके निकल जाते हैं, इसीलिए जल्दी से ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। अब एक कढ़ाई में तेल डाल दिया गया है और जो मीडियम साइज़ के आलू हैं इसे इस तेल में हम लोग फ्राई करेंगे। आपको ध्यान रखना है कि इसे तेज़ आँच में नहीं फ्राई करना है, वरना आलू आपके काले पड़ जाएँगे और अंदर तक पकेंगे नहीं। तो इसलिए हम लोग मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे ताकि ये देखने में आलू अच्छा लगे और अंदर तक पक जाए। ये देखिए, लगभग चार से पाँच मिनट में ये आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं, ऊपर से कुरकुरे हैं और अंदर से सॉफ्ट है। फ्राई हो जाने के बाद इसे खाने का मन करेगा तो इसे आप नमक के साथ या हरी चटनी बनाकर इसे खा सकते हैं। सूखे ही ऐसे बहुत ही अच्छे लगते हैं, लेकिन हम लोग इसकी सब्ज़ी बनाएँगे। तो सब्ज़ी बनाने के लिए लगभग दो टमाटर लिए गए हैं, इसे पीस पीस में कट कर लेंगे और लगभग दो चार हरी मिर्च और आधा इंच का टुकड़ा अदरक का, इसका हम लोग पेस्ट बनाएँगे, जो कि सब्ज़ी बनाने में हम लोग इस्तेमाल करेंगे। इसे बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं तो इस पेस्ट को हम लोग रख देंगे। इसके बाद एक कटोरी लेंगे और कटोरी में एक कप दही डालेंगे। दही में हम लोग मसाले फुलो कर रखेंगे, इससे हमारी सब्ज़ी का दस गुना टेस्ट बढ़ जाएगा। तो इसमें ढेर सारा धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया गया है और इसके बाद इसमें हम लोग गर्म मसाला डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसे फुलो कर रख देंगे। जब तक हमारी सब्ज़ी तैयार हो रही है तब तक ही हमारा फूल जाएगा मसाला और सब्ज़ी हमारी खाने में मज़ेदार लगेगी। अब एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाला जा रहा है। उसके बाद इसमें मेथी दाना डालेंगे। मेथी दाना जब हमारा पक जाएगा, इसके बाद इसमें हम लोग हींग डालेंगे। हींग से सब्ज़ी में अच्छी महक आएगी और ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। दो खड़ी लाल मिर्च डाल दी गई है। उसके बाद जो पेस्ट हम लोगों ने तैयार किया था, टमाटर, अदरक और हरे मिर्च का, इसमें डालकर लगभग इसे एक मिनट तक भूनेंगे। इसके बाद इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे, जिससे टमाटर का पेस्ट जल्दी से पक जाएगा। फिर इसमें हम लोग जो दही और मसाले का पेस्ट बनाकर फुलो कर रखे थे, इसमें डाल देंगे और इसे जो है हम लोग उबलने तक पकाएँगे। लगभग एक से डेढ़ मिनट के बाद इसमें ये मिक्स हो जाएगा और उबलने लगेगा। तब इसमें जो हम लोगों ने फ्राई किया था आलू, इसमें डालकर ग्रेवी के साथ पकाएँगे। ये देखिए उबलने लगी है ग्रेवी। अब इसमें आलू डाल दिए गए हैं। आधे आलू तो मैं खा चुका हूँ नमक से, क्योंकि बहुत ही खाने में मज़ेदार लगे हैं। अब इसमें ग्रेवी में डालने के बाद इसे हम लोग ढक कर पकाएँगे दो से तीन मिनट तक, ताकि ये आलू हमारा दम खा जाए। इसके बाद हमारा टेस्टी और मज़ेदार दम आलू खाने के लिए तैयार है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठे, चावल, जिसके साथ आपका मन करे उसके साथ खा सकते हैं। और इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाएँ, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगती है और सबसे बड़ी बात, ये बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए, ठंडी होने के बाद इसकी ग्रेवी और भी गाढ़ी हो गई है। बिना लहसुन प्याज के इस तरीके से दम आलू बनाकर इसे भी खिलाएँगे, वो आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। मैं इसी तरीके से आपके लिए नई नई रेसिपी वीडियो लाने वाला हूँ। तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।